तो कैसे हैं आप लोग? नमस्कार दोस्तों, मैं तीरथ प्रसाद टेक्निकल यूजर में आप लोगों को एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, स्मार्टफोन की तरह अब स्मार्ट वॉच को लेकर भी भारतीय मार्केट में काफ़ी कंपटीशन बढ़ गया है और ख़ासकर Bluetooth Calling को सपोर्ट करने वाली स्मार्ट वॉच को लेकर। दोस्तों, इसी क्रम पर Fire Boltt भी पीछे नहीं रहने वाली है। हालांकि इस कंपनी ने पिछले हफ्ते ही Bluetooth Calling को सपोर्ट करने वाली एक पॉकेट रेंज सेगमेंट की स्मार्ट वॉच को भारतीय मार्केट में लॉन्च कर चुकी है, जिसका नाम कंपनी ने fire boltt talk रखा था, जिसकी सफलता के बाद आज कंपनी ने फिर किया है टीच और अपनी एक और न्यू लेटेस्ट और पॉकेट रेंज सेगमेंट की Bluetooth Calling को सपोर्ट करने वाली बेहतरीन फीचर्स से लैस स्मार्ट वॉच को भारतीय मार्केट में लॉन्च करने वाली है और इसका नाम कंपनी ने fire boltt ring रखा है। Square shape dial case design के साथ आती है, जिसमें आप लोगों को मेटल की फिनिशिंग देखने को मिल जाती है और इसके अलावा इस स्मार्ट वॉच के अंदर आप लोगों को सिलिकॉन के 6 प्रकार के स्ट्रिप कंपनी उपलब्ध करवा रही है। तो कहूँ 6 प्रकार के कलर के साथ कंपनी इसको भारतीय मार्केट में लॉन्च करने वाली है। तो इस वीडियो में इस स्मार्ट वॉच के फीचर्स के बारे में बात करने वाले हैं, इसके अलावा इसके भारतीय मार्केट में कीमत और उपलब्धता के बारे में चर्चा करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को जानकारी के लिए बता दूं कि इस स्मार्ट वॉच के बारे में सारे डिटेल्स सामने आ चुके हैं, ओनली कीमत को छोड़कर, और उसी के आधार पर हम इस स्मार्ट वॉच के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करूं, सबसे पहले अगर मैं बात करूं इस fire boltt ring smart watch के सबसे पहले कनेक्टिव फीचर्स के बारे में, तो इसके अंदर कंपनी आप लोगों को ब्लूटूथ 5.0 दे रही है, जो आपके एंड्रॉइड और iOS smartphone के साथ कनेक्ट होने वाली है, जिसकी कनेक्टिविटी रेंज 10 मीटर के आसपास होने वाली है। अगर बात करते हैं इस स्मार्ट वॉच के डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पर कंपनी ने किया है कमाल और इसके अंदर आप लोगों को एक बड़ी सी 1.7 इंच की HD IPS LCD display उपलब्ध करवा रही है, जिसका रेजोल्यूशन 240 × 240 पिक्सल का है। 2.5D covered glass की फिनिशिंग इस स्मार्ट वॉच के डिस्प्ले पर देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा यह एक फुल कलर टच डिस्प्ले है। इसके अलावा इस स्मार्ट वॉच के होम पेज को आप अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर पाएंगे, क्योंकि इसके अंदर कंपनी आप लोगों को प्री इंस्टॉल 50+ वॉलपेपर उपलब्ध करवा रही है। और मेरे हिसाब से दोस्तों एक पॉकेट रेंज सेगमेंट की स्मार्ट वॉच के तौर पर इसके अंदर आप लोगों को एक HD display मिल रही है, जो काफी बेहतरीन डिस्प्ले है और काफी बड़ी डिस्प्ले मिलने वाली है। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करते हैं इसके और फीचर्स के बारे में, तो इसके बैक साइड पर कंपनी आप लोगों को पेडोमीटर, एक्सेलरोमीटर और SPO2 जैसे सेंसर उपलब्ध करवा रही है। हालांकि इसके अंदर आप लोगों को GPS जैसा फीचर देखने को नहीं मिलता। इन सेंसरों के जरिए चौबीसों घंटे अपने आप लोग हार्ट रेट को ट्रैक कर पाएंगे, स्लीप मॉनिटरिंग कर पाएंगे, डिस्टेंस को ट्रैक कर पाएंगे, कैलोरी काउंट कर पाएंगे और ब्लड प्रेशर और ब्लड ऑक्सीजन लेवल को इस स्मार्ट वॉच के जरिए ट्रैक कर पाएंगे। इसके अलावा स्टेप काउंट भी कर पाएंगे। जिसके साथ दोस्तों इसके अंदर आप लोगों को मल्टीपल स्पोर्ट मोड का सपोर्ट कंपनी उपलब्ध करवाई, जैसे इंडोर running हो गया, आउटडोर running हो गया, योगा, cycling, ऐसे ही आप लोगों को डिफरेंट प्रकार के स्पोर्ट मोड कंपनी दे रही है। मतलब आप अपने नॉर्मल दिन भर की दिनचर्याओं को इस स्मार्ट वॉच के जरिए ट्रैक कर पाएंगे और उसका एनालिसिस भी कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यह smart watch water resistant feature से लैस इसको मिली है रेटिंग IP67 की, जो इसको धूल मिट्टी और आपके पसीने से होने वाले नुकसान से काफी हद तक सुरक्षित रखने वाली है। अगर बात करते हैं इस स्मार्ट वॉच के नोटिफिकेशन के बारे में, तो इसके अंदर आप लोग कॉल का नोटिफिकेशन प्राप्त कर पाएंगे, SMS का नोटिफिकेशन प्राप्त कर पाएंगे। इसके अलावा व्हाट्सअप और फेसबुक जैसे अन्य सोशल साइटों के नोटिफिकेशन प्राप्त कर पाएंगे। हालांकि ये सारे नोटिफिकेशन आप लोग साउंड के थ्रू और वाइब्रेशन के थ्रू प्राप्त कर पाएंगे, लेकिन कॉलिंग के लिए इसके अंदर आप लोगों को इनबिल्ट स्पीकर और माइक्रोफोन कंपनी उपलब्ध करवा रही है और इसमें आप लोगों को कॉलिंग के लिए कॉल हिस्ट्री और डायल पैड जैसे फीचर भी कंपनी दे रही है। तो मेरे हिसाब से तो इसका जो कॉलिंग का फीचर है वो काफ़ी बेहतरीन रहने वाला है। इसके अलावा आप लोग इस स्मार्ट वॉच के अंदर अलार्म सेट कर पाएंगे, इवेंट सेट कर पाएंगे, reminder, find my phone, camera control, music control और इसके अलावा वेदर जैसी जानकारियां ले पाएंगे, जो नॉर्मल तौर पर स्मार्ट वॉच के अंदर ऐसे फीचर मिलते हैं। और इसके अंदर भी ऐसे ढेर सारे फीचर्स मिलते हैं जो आपके फिटनेस और आपके उपयोग के अनुसार से काफ़ी बेहतरीन हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें इस fire boltt ring smart watch के बैटरी बैकअप के बारे में, तो इसके अंदर कंपनी कितने एमएच की बैटरी उपलब्ध करवा रही है अभी ऑफिशियल तौर पर तो यह जानकारी नहीं है, लेकिन कंपनी का कहना है कि अगर आप लोग इस स्मार्ट वॉच की बैटरी को एक बार फुल चार्ज करें तो आप लोगों को नॉर्मल मोड पर कंटिन्यू 8 डेज का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा और स्टैंड बाई तरीके से आप लोगों को एक महीने का बैटरी बैकअप इस स्मार्ट वॉच की बैटरी की तरफ से देखने को मिल जाएगा। मतलब कि इसका जो बैटरी बैकअप है वो भी काफी अच्छा रहने वाला है। और चार्जिंग के लिए कंपनी इसके अंदर आप लोगों को मैग्नेटिक सुविधा उपलब्ध करवा रही है और मेरे हिसाब से इसके अंदर आप लोगों को लगभग 400 मिली एम्पियर की बैटरी कंपनी उपलब्ध करवाने वाली है। अगर बात करते हैं इस स्मार्ट वॉच के भारतीय मार्केट में फाइनली उपलब्धता और कीमत के बारे में, तो यहाँ पर जैसे मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूँ कि अमेजन इंडिया पर कंपनी ने इसको कर दिया है टी और यह स्मार्ट वॉच इसी हफ्ते या तो नेक्स्ट हफ्ते भारतीय मार्केट में लॉन्च होने वाली है। अगर बात करते हैं इसके कीमत के बारे में, तो जैसा मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि fire boltt talk smart watch जो ऐसे ही कुछ फीचर्स के साथ पिछले हफ्ते भारतीय मार्केट में लॉन्च हुई थी, जिसकी कीमत 3 से 4 हजार रुपए के आसपास है, तो इसकी भी कीमत लगभग 3 से 4 हजार रुपए के आसपास ही भारतीय मार्केट में रहने वाली है। तो आप लोगों के मन में क्या है विचार, इसकी क्या कीमत होनी चाहिए? तो इसकी कीमत 3 या 4 हजार होनी चाहिए या इसकी कीमत 2000 रुपए के आसपास होनी चाहिए? जो भी आप लोगों के दिल में विचार हो कृपया नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। फिर भी यहाँ पर मैं आप लोगों को जानकारी के लिए बता दूं कि यह स्मार्ट वॉच वाकई में काफ़ी बेहतरीन और अच्छी स्मार्ट वॉच होने वाली है, खासकर स्पोर्टमैन के लिए। और मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।